Hello friends, welcome to the The Hindu Daily News Analysis and the editorial analysis of the The Hindu. Today at the second of the August twenty twenty-three we will discuss the Hindu editorial section. आज जो आर्टिकल आए हैं एडिटोरियल में the Hindu के, उसमें एक आर्टिकल है digital personal data protection bill दो हज़ार तेईस, जो कि सुप्रीम सॉरी पार्लियामेंट में पेश होने वाला है। और वो जब पेश होता है तो क्या क्या फ्यूचर में इफ़ेक्ट पड़ेंगे लोगों को ऊपर, और साथ साथ प्राइवेसी को लेकर के यहाँ पर मामला देखा गया है। इस आर्टिकल में ऐसा कहा गया है कि जो right to privacy है और Right to Information दो हज़ार पाँच है, उस पर क्या क्या असर पड़ेंगे, इन चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। अगर बात करें हम इस जो आर्टिकल में the danger in the digital personal data protection bill twenty twenty three को इसने लिखा है अंजलि भारद्वाज और अमृता जोहरी। ये लोग कौन हैं? तो ये लोग जो है National Campaign for People's Right to Information and the Satark Nagarik Sangathan, उससे ये लोग एसोसिएटेड हैं। अगर हम बात करें गवर्नमेंट की, तो गवर्नमेंट ने जो है digital personal data protection bill को पेश करने वाली है। अगर विपक्ष का कहना है कि ये जो है parliamentary standing stand parliamentary standing committee के सामने उन्होंने अपने एक डिसेंट को रिप्रेजेंट नोट कराया है, वहाँ पर वो अपनी विरोध जता रहे थे कि हमको बिल को पूरी तरीके से दिखाया ही नहीं गया है, न ही हमें वहाँ से कोई सलाह हमारी मानी गई, न तो हमें वहाँ से कोई बिल दिखाया गया है और न ही हमको एक पूरी तरीके से कमेटी को रेफर किया गया है। अगर बात करें तो नवंबर दो हज़ार बाईस में Ministry of Electronics and Information Technology ने जो है उसे एक पब्लिकली ड्राफ्ट को सर्कुलेट किया था इस बिल के रेफरेंस में जनता के कमेंट के लिए, उनके कंसल्टेशन के लिए। तो काफ़ी ज़्यादा जो है सिटीजन में, जिससे कि क्या हो कंपेन चलाए से सिटीजन को कंसर्न, जो भी सिटीजन कंसर्न थे उनको ऐसा लगा कि हाँ हमें इस बात पर कुछ कहना है, उन लोगों ने अपने कंसर्न को रिप्रेजेंट कराए थे Ministry of Electronics and Information Technology में। और फिर मिनिस्ट्री ने जो सजेशन पाए उसी के आधार पर और फिर अपनी गवर्नमेंट ने अपनी पॉलिसी के आधार पर उन्होंने क्या किया है, एक ड्राफ्ट तैयार कर लिया है और एक बिल के रूप में प्रेजेंट करने वाले हैं। लेकिन उसको अभी किसी भी तरीके से सामने नहीं लाया गया है, या तो वो बिल में एक्चुअल में क्या चीज़ें हैं जो ड्राफ्ट में था उसी के आधार पर हम कह सकते हैं, और चीज़ें उसमें हमें पता नहीं है। Do not repeat the error. अगर बात की जाए जो व्यक्ति है, जनता है, सिटीजन है, इनकी फंडामेंटल राइट है right to privacy और Right to Information. तो दो हज़ार सत्रह में पुट्टा स्वामी केस में Supreme Court ऑफ इंडिया ने कहा था कि right to privacy is the part of article twenty one. तो अनुच्छेद इक्कीस जो कि जीवन की स्वतंत्रता की बात करता है, उसका अंग है right to privacy. और फंडामेंटल राइट ये है हमारे information, right to information, right to privacy, उसी से रिलेटेड है। तो यह जनता के जो है सेफगार्ड के लिए, उनके सुरक्षा के लिए बनाए गए। लेकिन जो डाटा प्रोटेक्शन बिल दो हज़ार बाईस है उसमें एक अमेंडमेंट अमेंडमेंट की प्रपोजल किया गया है, कुछ अमेंडमेंट करेंगे जो कि एक्चुअल में भी पता नहीं होगा अमेंडमेंट क्या होगा, वो जब बिल पेश होगा पार्लियामेंट में तब जाकर के पता चलेगा। जबकि बात की जाए Right to Information act की, तो ये दो हज़ार पाँच से बहुत सारे लोगों की उम्मीदों को काफ़ी ज़्यादा उनको सूचनाएं सरकार से या डिफरेंट मिनिस्ट्री से, विभागों से या अन्य जगहों से प्राप्त करने में बहुत ही सहायक रहा है और ये मिलस्टोन माइलस्टोन साबित हुआ है। सरकार पहले तो इसको लाई, लेकिन सरकार खुद इस बिल को लाने के बाद उसको परेशानी महसूस हुआ था और सरकार ने खुद इन्फ्रिंजमेंट लगाना शुरू किया, रिस्ट्रिक्शन लगाना शुरू कर दिया था दो हज़ार नौ के आसपास ही या दो हज़ार ग्यारह के आसपास ही। लेकिन बहुत सारी सरकारें आती हैं, वो कुछ ना कुछ चेंज करने की कोशिश करती रहती हैं। तो अगर बात की जाए, अगर सरकार को जो है कम्प्लीटली गवर्नमेंट को अकाउंटेबल, गवर्नमेंट की अकाउंटेबिलिटी को अगर फिक्स करना हो, डेमोक्रेसी को के अकॉर्डिंग डेमोक्रेसी को बचाए रखना है, जनता को जो है जितनी आवश्यकता हो उससे इन्फॉर्मेशन उसको प्रोवाइड कराया जाए, तो इस सब चीज़ों को लेकर के इसमें बिल में कुछ चीज़ें रखी गई हैं, कुछ अमेंडमेंट हैं, वो अमेंडमेंट इस बिल में पेश किया जाएगा। अगर एग्जांपल के तौर पर बात करें तो सुप्रीम Supreme Court ने कहा था कि जो है ये जनता का, ये नागरिकों का अधिकार है, सिटीजन का अधिकार है कि जो भी बैंक हैं उन्होंने लोन दिया है किसी बहुत बड़े अमाउंट को और किसी उनका लोन एन पी ए हो गया, तो पब्लिक सेक्टर बैंक का अगर कोई बैंक है जिसमें जनता के पैसे लगे हुए हैं तो उन्हें ये इन्फॉर्मेशन प्राप्त करने का अधिकार है कि वो एन पी ए किसका है और कितने रुपए का है, या विलफुल डिफ़ॉल्टर जो हैं उनके बारे में जानकारी प्राप्त करना ये जनता का अधिकार है। Democracy routinely ensure public disclosure of voters list with name, address and other personal data. साथ ही डेमोक्रेसी में एक ऐसे भी चीज़ें देखने को मिलती हैं, जब वोटिंग पड़ती है तो कुछ लोग महागधे और बेवकूफ़ होते हैं, वो अपने ज़िंदगी का ठिकाना नहीं है पर दूसरी की ज़िंदगी बनाने के लिए वो बेईमानी करते हैं, वो दो दो तीन तीन बार वोट डालते हैं। तो ऐसे लोगों या उनका नाम दो दो तीन तीन गाँव में या इलेक्टोरल प्लेस पर होता है। तो ऐसे लोगों से बचने का एक उपाय यह है कि जो इलेक्टोरल रोल है उसे जनता के सामने रखा जाए, जिससे कि लोग उसमें स्क्रूटनी कर सकें। तो ये काफ़ी ज़्यादा सही भी है, लेकिन एक समस्या ये भी आती है, कुछ लोग उस डाटा का मिसयूज कर सकते हैं, तो इसके लिए एक समस्या भी पड़ सकती है। और राइट एक्सपीरियंस कहता है कि Right to Information act जो है, अगर पीपल जो है, अगर स्पेशली पुअर और मार्जिनलाइज सेक्शन की बात की जाए तो उनके लिए जो है काफ़ी ज़्यादा ये सहायक रहा है। लेकिन एक बात यही है कि अगर उनके लिए सहायता तभी मिलेगी जब उनके कुछ वेलफेयर प्रोग्राम को साथ में जोड़ा जाए और उनके जो है रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन अगर मिलता है तो उस माध्यम को एक्सप्लोर करते हैं। जैसे अगर बात की जाए पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, तो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन जो अनाज हर महीने मिलता है राशन की दुकान से, पी डी एस सिस्टम से, उसमें क्या हुआ, जनता को Right to Information से बहुत सारी जानकारियाँ मिली। अब जन सरकार ने खुद जानकारियाँ दी हैं, तो लोगों ने क्या किया, पब्लिक स्क्रूटनी की गई और लोगों ने अपने ऑडिट देखे और बहुत सारे लोगों ने उस पर ध्यान आकर्षित किया, जिससे कि वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें सुधार हुई हैं।
अब यहाँ पर एक समस्या ये बिल में आ सकती है, क्योंकि अमेंडमेंट को तो सरकार ने एक्चुअल में बताया नहीं है, अब वो बिल पेश होने के बाद पता चलेगा कि अगर कुछ बड़ा चेंजिंग करते हैं तो हो सकता है कि जनता का जो अधिकार है उसमें right to privacy है, उसमें जो है कुछ समस्या आ सकती है। जैसे clause section eight one clause J में personal information is exempted from disclosure if it has no relationship to any public activity. तो साथ ही साथ ये भी कहा कि किसी व्यक्ति का पर्सनल इन्फॉर्मेशन किसी व्यक्ति को विशेष कंडीशन में ही दिया जा सकता है, हर वक्त नहीं दिया जा सकता है। और कुछ कंडीशन ऐसे हैं जब वो एग्जेम्पशन मिला है कि वहाँ पर पर्सनल इन्फॉर्मेशन को डिस्क्लोज नहीं किया जाएगा। जैसे कि अगर वहाँ पर जो है किसी व्यक्ति से कोई संबंधित डाटा न हो, जैसे कोई व्यक्ति हो उससे संबंधित या उससे किसी मैटर संबंधित डाटा न हो तो उसे नहीं दिया जाएगा। और अगर जो है कोई मामला पब्लिक इंटरेस्ट में है तो भी नहीं दिया जाएगा। और अगर if information sought is such that it would cause unwarranted invasion of the privacy, और किसी का प्राइवेसी को खतरा हो तो इस तरीके के भी चीज़ें इंफॉर्मेशन नहीं दी जाएंगी। इसलिए जो वहाँ पर इंफॉर्मेशन ऑफिसर है वो पहले सेटिस्फाइड होगा स्वयं के स्तर पर कि क्या लार्जेस्ट पब्लिक के इंटरेस्ट में है या नहीं, जो इन्फॉर्मेशन मांगे जा रहे हैं वो पर्सनल इन्फॉर्मेशन डिस्क्लोज किए जाने की नहीं, और वही अपना डिस्क्रिशनरी डिस्क्रिशनरी पावर प्रयोग करके वो निर्णय लेगा। आगे देखें जो है अगर इनेक्टमेंट की बात की जाए, Enactment of the data protection law therefore does not require any amendment to the existing R T I law. इसमें यह कहा गया है कि सरकार जो चेंज कर रही है एक्चुअल में उसको चेंज करने की आवश्यकता नहीं है ज़्यादा, क्योंकि उसमें ऑलरेडी सरकार के पास एक आर टी I act है और वहाँ पर एग्जीक्यूटिव आर्डर से कुछ चेंजिंग किए जा सकते हैं। This is also noted by the Justice A P Shah report on privacy. तो और प्राइवेसी पर जो report justice A P Shah ने कहा कि उन्होंने कहा कि एग्जीक्यूटिव के एक्शन द्वारा इसमें कोई काम किया जा सकता है, इसमें अमेंडमेंट की आवश्यकता नहीं थी। लेकिन लेकिन जो है D P D P bill जो है इसको जो है सरकार फिर भी इम्प्लीमेंट कर रही है और हो सकता है कि section eight clause one clause J में कुछ चेंजिंग किए जाएँ। तो इससे जो है एक जो ट्रांसपेरेंसी होगी, अकाउंटेबिलिटी गवर्नमेंट की होगी, हो सकता है कि उसमें कुछ समस्याएं और जनता के लिए कुछ चीज़ें क्लियर न रहें। लेकिन ये बिल तब एक्चुअल हमको पता चलेगा जब ये बिल पेश होगा, क्योंकि अभी सरकार ने इसको ओपन पब्लिक स्फीयर में नहीं रखा है। अगर हम देखें जिस बिल का प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है वो ये होना चाहिए कि जो पर्सनल डाटा है उसका किसी भी तरीके से मिसयूज ना हो सके, स्पेशली फाइनेंशियल मैटर को लेकर, पॉलिटिकल मैसेज को लेकर के उसका मिसयूज ना हो सके। गवर्नमेंट को देखा जाए तो सबसे बड़ा जो है डाटा का रिपोजिटरी है, पूरा डाटा उसी के पास सुरक्षित है और उसको उसे प्रयोग करना, एक प्रोटेक्शन करना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक है। और यहाँ पर जो है गवर्नमेंट की डिस्क्रिशनरी पावर बढ़ाई जा रही है इस बिल के माध्यम से। तो जो बिल है पेश हो रहा है, अनफॉर्चुनेटली इसमें ऐसा कहा गया आर्टिकल में, इसे एग्जीक्यूटिव का जो है पावर को बढ़ाएगा, जैसा कि ड्राफ्ट में कहा गया था इस नोटिफिकेशन में कि एग्जीक्यूटिव के पावर को बढ़ा दिया जाएगा। जैसे कि गवर्नमेंट जो है किसी भी बॉडी को प्राइवेट या गवर्नमेंट सेक्टर के किसी बॉडी को एग्जेम्प्ट कर सकता है वहाँ से इंफॉर्मेशन अटेंड प्राप्त करने के लिए। यानी कोई भी बॉडी ऐसी है जो सरकारी हो चाहे प्राइवेट हो, सेंट्रल गवर्नमेंट यूनियन गवर्नमेंट चाहे तो उस बॉडी को, उस ऑर्गेनाइजेशन को, उस इंस्टीट्यूट को Right to Information से एग्जेम्प्ट कर सकता है कि वहाँ से कोई डाटा नहीं लिया जा सकता है। तो एक तरीके से देखा जाए तो ये ब्लैंकेट बैन लगाया जा सकता है डाटा के एक्सेस पर, जो कि काफ़ी ज़्यादा डेंजरस साबित हो सकता है भविष्य में। इसके बाद की जाए जैसे कि जो गवर्नमेंट की कुछ एजेंसियां हैं उनको भी एग्जेम्प्ट कर सकती है सरकार, जैसे U I D I, Unique Identification Authority of India को, और इसके अलावा बहुत सारे ऐसे जो है संस्थाओं को सरकार जो है एक्सेस नहीं करने देगी। इस तरीके से बहुत बड़ा असर पड़ेगा कि जो नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, कुछ अन्य जगहों पर सरकार जहां चाहेगी उसे अलाउ करेगी और जहां चाहेगी अलाउ नहीं करेगी। इस तरीके से एक ब्लैंकेट बैन हो जाएगा, पूरी जो है पावर यूनियन गवर्नमेंट के एग्जीक्यूटिव के हाथ में चली जाएगी, को डाटा को मैनिपुलेट कर सकते, डाटा नहीं इन्फॉर्मेशन को वो जब चाहेंगे तो देंगे और जहां से चाहेंगे वहां से दिला देंगे, अदरवाइज संभव नहीं है। तो ऑटोनॉमी को लेकर के खतरा बताया गया है। To meet this objective of the protecting personal data, it is critical that the oversight body set up under the legislation be adequately independent to act on the violation of the law by the government entities. तो अब यहाँ पर अगर गवर्नमेंट एंटिटी ही कोई law का वायलेशन करें तो वहाँ पर कौन जिम्मेदार होगा, क्योंकि वहाँ पर तो गवर्नमेंट के पास अधिकार है, वो चाहे तो एक्सेस करने दे, एक्सेस न करने दे, इंडिपेंडेंसी घट जाएगी। और साथ ही साथ इसमें एक चीज़ ऐसा देखा गया है कि जो draft bill does not even make a pretence of the ensuring autonomy of the data protection board. जो डाटा प्रोटेक्शन बोर्ड है वो खुद उसके पास ऑटोनॉमी नहीं है, वो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है उसको एम्पावर जितना चाहे तो कर सकता है, एम्पावर चाहे तो गवर्नमेंट न करे। इस तरीके से जो उसके जो चीफ एग्जीक्यूटिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो एक्चुअल में जो बोर्ड के पास है वो एक्चुअल में गवर्नमेंट द्वारा ही हैंडल किया जाएगा और डायरेक्ट कंट्रोल जो है गवर्नमेंट का, यूनियन गवर्नमेंट का उस पर हो जाएगा। और इस तरीके से जो डाटा प्रोटेक्शन बोर्ड है उस पर पूरी तरीके से यूनियन गवर्नमेंट का कब्जा होगा, कंट्रोल होगा, और वो खुद उस बोर्ड में लोगों को जो है अपॉइंटमेंट करेंगे। The creation of the totally government control data protection board empower to impose fine up to five hundred crore rupees. अब यहाँ पर एक विपक्ष का ये कहना है कि इसके पास इतनी पावर होगी पाँच सौ करोड़ रुपए का फाइन लगा सकता है। तो कोई ऐसा ऑर्गेनाइजेशन, कोई ऐसा इंस्टीट्यूट जो सरकार के पक्ष में काम न कर रहा हो और हो सकता है कि सरकार उसके ऊपर ऐसा इस बोर्ड के माध्यम से उसके ऊपर बहुत हैवी फाइन लगवा दे, जिसके वजह से उसके ऊपर समस्या क्रिएट हो जाए। इस तरीके की चिंता इसमें रिप्रेजेंट की गई है। तो ये था ये बिल। तो ये है बिल का ड्राफ्ट के आधार पर सारी बातें कही गई, एक्चुअल बातें तब पता चलेंगी जब पब्लिक डोमेन में चीज़ें आएंगी। इसके बाद एक आर्टिकल है Supreme Court इंडी इंडिक्टमेंट। अगर देखा जाए तो इस आर्टिकल में एक्चुअल में आज The Hindu में यही एक आर्टिकल जो है सही था। अब इसके बाद जो तीन आर्टिकल हैं वो जो है हमारे लिए बहुत ज़्यादा रिलेवेंट नहीं है। जैसे कि इस आर्टिकल में सुप्रीम इंडिक्टमेंट में फिर से Manipur Violence के लिए कहा गया, Supreme Court ने क्या कहा, Supreme Court के पास साढ़े छः हज़ार रुपये साढ़े छः हज़ार रुपये जो एफ I R है उसके बारे में Supreme Court ने क्या कहा, उन्होंने कहा कि वहाँ law और आर्डर एग्जिस्ट ही नहीं कर रहे हैं, स्थिति बहुत ज़्यादा बिगड़ गई है। और सात अगस्त को मणिपुर के डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस को उन्होंने प्रेजेंट होने को कहा है। तो कुछ इसी तरह की बातें हैं कि वहाँ पर जो इथनिक क्लैशेज हुए उनके बारे में ही चीज़ें रखी गई हैं, तो वही चीज़ें रोज़ पढ़ना ठीक नहीं है, हमारा टाइम हमको बचाने की आवश्यकता है। उसके बाद है कोर कंफर्ट। तो गवर्नमेंट का जो इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर है उसके बारे में ऐसा इसमें डाटा कुछ कलेक्ट किए गए जो कि हमारे लिए बहुत ज़्यादा याद रखना संभव नहीं है कि output at India's eight core sector strengthen hearteningly in June with overall year on year growth in production estimated to have quickened to a five month high of eight point two percent. तो जो कोर सेक्टर है, आठ सेक्टर इस तरीके के हैं, उनका जो है टोटल अगर एवरेज रूप से टोटल जो है ग्रोथ आठ दशमलव दो परसेंट पाया गया है। तो जिसमें की बात की जाए स्टील, सीमेंट, इलेक्ट्रिसिटी है, इनमें जो है काफ़ी ज़्यादा एडवांसमेंट हुआ है। तो सीमेंट इंडस्ट्री में और इलेक्ट्रिसिटी में और रिफाइनरी में, स्टील में, ये सब जो है कुछ ज़्यादा ही अच्छे काम किए हैं। इतनी चीज़ों के बारे में दिया गया है। एक key driver of the demand of the steel की बात की जाए तो एक स्टील क्या है, एक key driver of the demand for those two construction essential continue to be the infrastructure sector. तो स्टील और सीमेंट किसी भी इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए मेन पार्ट है, और जब हम कोई इंफ्रास्ट्रक्चर बनाएंगे तो हमें बिजली की आवश्यकता पड़ेगी। Petroleum, refinery, natural gas, coal, इन सब चीज़ों को मिला करके आठ सेक्टर बनते हैं। उसमें ओवरऑल रूप से यही बताया गया है कि काफ़ी ज़्यादा उसमें प्रोग्रेस है और ये काफ़ी ज़्यादा हमारे लिए अच्छी बात है। इसके बाद एक आर्टिकल है bus right to quality the wheels of change in Karnataka. तो कर्नाटका स्टेट से संबंधित एक आर्टिकल छपा है कि वहाँ पर महिलाओं को बसों में फ्री एक्सेस मिलेगा, यानी वहाँ पर कुछ ऐसी यहाँ पर कल्पना की गई है कि हम जब जाते हैं कहीं पर बस स्टैंड पर, रेलवे स्टेशन पर, हवाई अड्डे पर या कहीं पब्लिक प्लेस में, तो हमें मेल डोमिनेशन देखने को मिलता है। हर जगह मेल होते हैं, फीमेल की संख्या काफ़ी कम होती है।
तो इसमें एक परिकल्पना की गई, इमेजिनेशन किया गया कि ऐसा क्या होगा अगर हम कहाँ जहाँ कहीं भी जाएं वहाँ पर महिलाएं ज़्यादा दिखें, पुरुष कम दिखें। तो अगर वहाँ पर महिलाओं को ज़्यादा से ज़्यादा एक्सेस दिया जा सके, उनको जो है बस स्टैंड पर उनको स्टैंडिंग फैसिलिटी मिले, उनको आपस में बातचीत करने के मौके मिले, लोग जो हैं बहुत ही आराम से यात्रा कर सकें, उनको बस में फ्री पास मिले एट्सेट्रा, इन चीज़ों पर डिस्कस किया गया है कि वुमेन एम्पावरमेंट की बात कीजिए, लेकिन ये कर्नाटका से संबंधित है और कुछ इसमें हाइपोथेटिकल और इमेजिनेशन किए गए हैं। तो उस इमेजिनेशन को यथार्थ में बदलना अभी बहुत लंबे टाइम है। तो कर्नाटका गवर्नमेंट ने एक शक्ति स्कीम लॉन्च किया है, उसी शक्ति स्कीम के तहत वुमेन एम्पावरमेंट किया जाएगा, उन्हें बहुत सारी चीज़ें एक्सेस करने को मिलेंगे। इसी से रिलेटेड ये आर्टिकल है। तो जैसे under this scheme where women can travel for free on state buses, the aim is to make transport more accessible and safer for women. तो अब महिलाओं के लिए जब ट्रांसपोर्टेशन की कोई चार्ज ही नहीं देना है, कोई टिकट ही नहीं खरीदना है, तो ये उनके लिए यात्रा सुगम बनाएगा। वो जहाँ चाहेंगे आराम से आएंगे जाएंगे, वो पढ़ाई लिखाई कर सकती हैं, बिजनेस कर सकती हैं, जॉब कर सकती हैं, ये सब तो ठीक है। लेकिन ये भी तो ध्यान देने की जरूरत क्या फाइनेंशियली वायबल है। अगर हम सब कुछ फ्री में बांटेंगे तो पैसा आएगा कहाँ से? फिर हमारे डीजल के दाम, पेट्रोल के दाम, गैस सिलेंडर के दाम बढ़ेंगे और अन्य सभी चीज़ों के दाम बढ़ेंगे, टैक्स बढ़ेगा, और ये जो है वोट बैंक की राजनीति है, ये हमारे हिसाब से बिल्कुल ही गलत है। तो इस आर्टिकल में कुछ ऐसी ही चीज़ें रखी गई हैं कि क्या-क्या हमें फ्री मिलने वाला है और क्या-क्या फ्री मिलेगा तो क्या-क्या लोग काम कर सकते हैं। तो ये आर्टिकल में आज इतने ही आर्टिकल हैं, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तो अगर चैनल पर नए हैं तो वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। तो फिर मिलते हैं नए वीडियो में। Thank you, जय हिंद।